जी हाँ दोस्तों, आइए आज के कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर हांसी बरवाला भास्कर से। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, वही जो है क्लर्कों की हड़ताल चली हुई है पूरे हरियाणा में पिछले नौ दिन से, तो इनकी हड़ताल का असर दोस्तों अब यहाँ पर सैलरी पर भी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों नागरिक अस्पताल में लिपिक हड़ताल पर 250 कर्मचारियों को वेतन का इंतजार। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर नागरिक अस्पताल में जो kaushal rojgar nigam के माध्यम से कर्मचारी लगे हुए हैं, इनकी सैलरी भी अटक गई है। यहाँ पर इनको इंतजार है भाई कब ये हड़ताल समाप्त होगी, कब सरकार इनकी मांगे मानेगी और इनकी भी दोस्तों सैलरी जारी की जाएगी। यहाँ पर बता दें आप लोगों को बताया गया है नागरिक अस्पताल में kaushal rojgar nigam और नर्सिंग ऑफिसर का वेतन जारी नहीं हुआ है, हड़ताल के कारण इनकी सैलरी प्रभावित हुई है। यहाँ पर बताया गया है नर्सिंग ऑफिसर सहित kaushal rojgar nigam के कर्मचारियों को वेतन का इंतजार करना पड़ रहा है इस हड़ताल के कारण। भले ही यहाँ पर तेरह और चौदह दिन इस महीने के बीत चुके हैं, लेकिन हड़ताल समाप्त होती हुई नजर नहीं आ रही है। इसको नौ दिन दोस्तों हो गए हैं हड़ताल को। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए पानीपत भास्कर से खबर है, वेतन न मिलने पर सफाई कर्मचारियों ने की है हड़ताल। जी हाँ, यहाँ पर भी नगरपालिका कर्मचारी संघ की दोस्तों पानीपत के बैनर तले सफाई कर्मचारियों के दिन भर जो है दोस्तों यहाँ पर हड़ताल चली है। बता दें यहाँ पर कर्मचारियों को ढाई महीने से वेतन नहीं मिला है। जी हाँ, ढाई महीने से कर्मचारी वेतन का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है, जिससे कर्मचारी नाराज हो गए हैं और यहाँ पर प्रदर्शन करने को मजबूर हो गए हैं। कर्मचारी चाहते हैं कि इनकी सुनवाई हो और इनका वेतन जल्दी से जारी किया जाए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए करनाल से खबर है, शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव करेंगी मिड डे मील वर्कर, शिक्षा अधिकारी को सौंपा है ज्ञापन। तो शिक्षा अधिकारी को यहाँ पर ज्ञापन सौंपते हुए बताया गया है कि 23 जुलाई को यमुनानगर में शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव किया जाएगा मिड डे मील कर्मचारियों के द्वारा अपनी मांगों को लेकर। तो मिड डे मील कर्मचारी नाराज हैं, सरकार जो स्कूल मर्ज कर रही है उनको लेकर यहाँ पर कर्मचारी परेशान है कि भी सरकार सरकार अगर स्कूलों को मर्ज करेगी, स्कूल दूसरे बंद होंगे तो यहाँ पर इनकी नौकरी पर भी तलवार लटक जाएगी। और आगे बढ़ते हैं, झज्जर से खबर है, आंगनवाड़ी वर्कर ने ऑनलाइन कार्य का किया है विरोध, ज्ञापन सौंपा। जी हाँ, ऑनलाइन कार्य का विरोध यहाँ पर आंगनवाड़ी वर्कर कर रही हैं। मातनहेल जो ब्लॉक है इसकी आंगनवाड़ी वर्कर है दोस्तों जो ऑनलाइन काम का विरोध कर रही हैं और इन्होंने यहाँ पर ज्ञापन सौंपा है। ऑनलाइन काम का विरोध करते हुए बताया गया है कि किस तरह से इनसे ज़बरदस्ती ऑनलाइन काम करवाया जाता है, जबकि एक्स्ट्रा काम का किसी प्रकार का कोई मान मेहनताना कोई मानदेय नहीं दिया जाता है। ऑनलाइन काम के लिए दोस्तों इन्हें अपने अन्य जैसे कि इनके बच्चों पर या क्योंकि इनको काम करने में परेशानी होती है, इनको ज़्यादा जानकारी नहीं होती है, तो इनको अपने बच्चों पर या फिर फ़ोन के लिए या फिर इंटरनेट के लिए इस तरह की सुविधा के लिए इनको डिपेंड रहना पड़ता है, जिससे कर्मचारी यहाँ पर परेशान होते हैं और इसलिए चाहते हैं कि इनके ऊपर ऑनलाइन काम का दबाव न बनाया जाए। कैथल में देख सकते हैं यहाँ पर आंगनबाड़ी जो मदर ग्रुप समिति ने प्रदर्शन कर जताया है रोष। जी हाँ दोस्तों, डेढ़ साल से बकाया पड़ा मेहनताना लेकिन मुख्यमंत्री साहब या फिर अन्य विभाग है जो इनके संबंधित वो कोई भी ध्यान देने के लिए तैयार नहीं है। तो यहाँ पर इन्होंने मुख्यमंत्री के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपा है। अब आप खुद सोचकर देखिए, महीने में मात्र 200 से 250 रुपये इनका मेहनताना बनता है, ठीक है, ये खाना पकाने वाले हैं। तो यहाँ पर जब महीने में मात्र दो सौ ढाई सौ रुपये के लिए ये काम कर रहे हैं और वो भी डेढ़ साल से इनको नहीं मिला है, तो हालात आप लोग समझ पा रहे हैं किस तरह के हालात है, कौन कितना ध्यान दे रहा है और सरकारी विभाग कैसे चल रहे हैं। तो डेढ़ साल से क्या किसी को पता ही नहीं है कि वही बच्चों का आ, काम कर रही हैं, वो अपना सरकार की एक योजना को प्रॉपर तरीके से चला रही हैं और उनको भी पैसे की ज़रूरत है। अब इतने कम, अब दो सौ ढाई सौ रुपये महीना है वो, तो उसको भी नहीं दे पाए, तो सरकार बहुत ही शर्म की बात है ये सरकार के लिए भी और कर्मचारियों के लिए तो है ही कि उनको मजबूरी में इतना इस तरह का जो है काम करना पड़ता, दो सौ ढाई सौ रुपये महीना। तो सरकार बेरोजगारी का पूरा फायदा उठा रही है यहाँ पर। और यहाँ पर अब देखिए चौंकाने वाली चीज़ें हैं बिल्कुल, ठीक है, एक सार्वजनिक खबर है जो सभी को जानना चाहिए। सड़क और स्वास्थ्य का फंड खर्च नहीं कर पाए चौदह राज्य। हरियाणा ने केंद्र सरकार से मिले लक्ष्य का सिर्फ अड़तालीस पॉइंट एक जीरो प्रतिशत पैसा ही खर्च किया। आप लोग सोच पा रहे हैं, पचास प्रतिशत पैसा भी खर्च नहीं कर पाए जो सरकार को लक्ष्य मिला था वही पैसा खर्च करने का, भाई ये इतना पैसा खर्च कर सकते हैं, वो पैसा कहाँ लैप्स हो जाता, वो ऐसे कैसे चला जाता वापिस जहाँ से वो आया था। तो जब पूरा पैसा ही नहीं खर्च पा रहे हैं सरकार, तो यहाँ पर क्या हालात बना दिए हैं सरकार ने। यहाँ पर देखिए, इन राज्यों ने तो बेहतर प्रदर्शन किया, जो पैसा मिला था उसका ये प्रयोग किया, जैसे कर्नाटक ने एक सौ तीस प्रतिशत सौ में से भी यानी कि एक्स्ट्रा पैसा खर्च किया, ठीक है, ये बेहतर परिणाम देने वाले हैं भाई, इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च किया, अच्छी बात है, अपने राज्य का विकास कीजिए, पैसा मिल रहा है तो क्या परेशानी है। लेकिन दूसरी तरफ अगर खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य देखें तो यहाँ पर नीचे से खराब वालों में सबसे नीचे से दूसरा नंबर है हरियाणा का, जिसमें हरियाणा मात्र अड़तालीस परसेंट कुछ जो है पैसे ही खर्च कर पाया है, बजट खर्च पार कर, कर पाया है। इसके नीचे हरियाणा के नीचे मात्र एक ही राज्य है जो आंध्र प्रदेश, जो तेईस पॉइंट एक जीरो प्रतिशत पैसा खर्च कर पाया है। तो हरियाणा कितना खराब प्रदर्शन कर रहा है, बहुत शर्म की बात है, छोटा सा प्रदेश है, ठीक है, और इतना सारा इसको पैसा मिला हुआ है। अगर पूरा पैसा खर्च किया जाए तो किस तरह से यहाँ पर करना, तो कर्मचारी परेशान होने, कोई विभाग परेशान परेशान हो, अधिकारी परेशान हो, और न ही कोई काम अटके अगर अच्छे से पैसा खर्च किया जाए। तो पचास प्रतिशत पैसा भी खर्च नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत ही दुखद खबर है। केंद्र ने राज्यों को पूंजीगत खर्च के लिए दिए थे यहाँ पर सात पॉइंट चार नौ लाख करोड़ रुपए, इनमें से छिहत्तर प्रतिशत ही खर्च कर पाए, यानी कि ऑल ओवर टोटल तो छिहत्तर प्रतिशत है, लेकिन अगर हरियाणा की बात करें तो वो हरियाणा पचास प्रतिशत पैसा भी खर्च नहीं कर पाया है। और यहीं पर खबर है, ये भी जानने की वाली खबर है, साढ़े तीन लाख करोड़ के लोन डूबने की नौबत आ रही है। जी हाँ, बड़े बड़े जो व्यापारी होते हैं, उद्योगपति होते हैं दोस्तों, सरकार से लोन लेते हैं और बाद में पैसा नहीं भरते हैं। इससे पहले भी, जी हाँ, इससे पहले भी यहाँ पर अप्रैल 2015 से लेकर मार्च 2022 के बीच में बैंक पहले ही 12.3 लाख करोड़ के लोन राइट ऑफ कर चुके हैं, यानी कि वो भी ठंडे बस्ते में डाले जा चुके हैं। अब 12.3 लाख करोड़ रुपए थोड़े नहीं होते ये पैसे, ये मान लीजिए एक तरह से डूबने के बराबर होते हैं। और अब यहाँ पर साढ़े तीन लाख करोड़ और डूबने की कगार पर हैं। और ये नहीं है कि भाई मजबूरी में नहीं भर रहे हैं, भाई हो सकता है अगलों का काम नहीं चला या फिर वो लोन नहीं चुका पा रहे हैं किसी परेशानी से, नहीं, ये विलफुल डिफॉल्टर हैं दोस्तों। विलफुल डिफॉल्टर वो होते हैं जो दोस्तों भर तो सकते हैं, ठीक है, उनके हालात भी ठीक हैं, लेकिन वो भरना नहीं चाहते हैं। यानी कि सरकार पता नहीं क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है, ऐसे लोगों से भी पैसा नहीं निकलवा पा रही है जो पैसे को भर सकते हैं, जिनका काम धंधा अच्छे से चला हुआ है, फिर भी वो पैसे नहीं निकाल पा रही है सरकार। तो इतने लाखों करोड़ों का दो जो नुकसान हो रहा है दोस्तों, वो कहाँ जाएगा, कहाँ से निकलेगा? फिर वो गरीब आदमी से ही पैसा निकलेगा और अमीर यहाँ पर ये देश को चूस रहे हैं। एक नज़ारा आप लोगों के सामने है। और अंत में एक और खबर देख लीजिए, यहाँ पर सर्व कर्मचारी संघ के बैनर तले कर्मचारी ने फूंका डिप्टी सीएम का पुतला। जी हाँ दोस्तों, आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की चेतावनी, तो यहाँ पर आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की तैयारी कर दी है सर्व कर्मचारी संघ के बैनर तले। दोस्तों यहाँ पर यह पुतला, डिप्टी सीएम का पुतला दहन किया गया और यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से चाहे वो जेजेपी है या फिर बीजेपी है, सभी ने यहाँ पर दोस्तों सरकार में आने से पहले वादे किए थे, लेकिन वादों को पूरा नहीं किया जा रहा है कर्मचारियों से संबंधित। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.